अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, EasyCookingShow में हाजिर है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आपको रेसिपीज पसंद आ रही होंगी। आज हम fish biryani बना रहे हैं। हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइटम के बटन को दबाएं ताकि आपको न्यू नोटिफिकेशन मिलते रहें। चलें हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चावलों को बॉईल करेंगे। उसका तरीक़ेकार थोड़ा सा मुख्तलिफ है आम बिरयानी के बनिस्बत। तो उसके लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है उसमें है दो खाने के चम्मच हम तेल लेंगे। हमने यह तेल आपको एक साथ दिखाया है, लेकिन इसमें से दो खाने के चम्मच ही तेल इस्तेमाल होगा। तीन बादियान के फूल, चार बड़ी इलायची, पांच लौंगे, चार छोटी इलायची, आठ काली मिर्च, तीन दालचीनी, एक खाने का चम्मच सफ़ेद ज़ीरा, चार तेज़ पत्ते। नमक लिया हमने यहाँ पर बॉयल करने के लिए एक खाने का चम्मच। सेला चावल चार कप लिए हमने, जिसको हमने एक घंटे पहले ही पानी में भिगो के रख दिया था और पानी हमने उसका छान लिया सारा। चले हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक देगची के अंदर दो खाने के चमचे तेल डालेंगे। थोड़ा सा तेल गर्म हो जाए तो इसके अंदर हम सारे गरम मसाले डालेंगे, जिसमें ये बादियान का फूल है, बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, ज़ीरा, तेज़पत्ता, ये सब चीज़ें डाल देंगे तेल में और इसको थोड़ा सा भूनेंगे। ये इतनी देर भूनना है कि ज़ीरे का थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए। ये देखिए कलर इसका चेंज हो गया है। फौरन से आप इसमें ये चावल डाल देंगे। ये कच्चे चावल है, इनको भी हमने बॉयल नहीं किया। ये ज़ीरा और इसके अंदर अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसी में हम अब बॉयल करने के लिए पानी डाल देंगे। आठ कप पानी हम इसमें डालेंगे बॉयल करने के लिए। तीन कनी चावल बॉयल करेंगे हम। ये हमने आठ कप पानी डाल दिए चावलों को बॉयल करने के लिए। इसमें एक खाने का चम्मच हम नमक डाल लें या अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने अभी जब फिश का मसाला, जब मछली का मसाला बनाएंगे तो उसमें भी नमक डालेंगे, इसलिए एक चम्मच नमक ही काफ़ी है। इसको तेज चूल्हे पे हम बॉयल करेंगे चावलों को। ढक्कन थोड़ा सा आप हटा के दें, ज़्यादा नहीं दें, ताकि अगर चावलों में जोश आएगा तो पानी गिरने का खतरा होगा।
ये चावल चावलों में एक कनी रह गई है, अभी हमने चूल्हा बंद कर दिया। चावलों के पानी को हम छान लेंगे। मछली को हम मसाला लगाएंगे। जो जो चीज़ें हमने मछली पे लगानी है उसमें ये ये चीज़ें डलेंगी। हमने तकरीबन वन फोर टी स्पून नमक लिया, एक चाय का चम्मच हमने हल्दी ली है, एक चाय का चम्मच हमने कसूरी मेथी ली है, वन फोर टी स्पून से भी थोड़ा कम हमने जर्दे का रंग लिया है। लहसुन अदरक का पेस्ट लिया हमने एक खाने का चम्मच, कॉर्नफ्लोर एक खाने का चम्मच, एक अदद अंडा, मछली डेढ़ किलो। सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, इसमें तमाम ये सूखे मसाले, नमक, हल्दी, कसूरी मेथी और जर्दे का रंग मिक्स करेंगे। एक खाने का चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, एक अंडा। मछली डालने के बाद कॉर्नफ्लावर आखिर में डालेंगे, अभी नहीं डालेंगे। इन सारी चीज़ों को पहले मिक्स कर लेंगे। जिस तरह आपको सहूलत हो, चम्मच से, फोक से। ये सारे मसालों को हमने अच्छी तरह मिक्स कर लिया अंडे के साथ। मछली को हम अच्छी तरह धो चुके हैं। अब इसके अंदर हम एक एक करके मछली के पीसों को मिक्स करेंगे। मसाले के अंदर हमने इसको मैरिनेट करना है मछली को। सारी डेढ़ किलो मछली हम इसमें डालेंगे। साथ साथ आप इसको बेशक ऐसे लगाते जाएं ताकि अच्छी तरह लगती भी जाए। इसको मैरिनेट करेंगे और इसको दस मिनट के लिए हम ढक के रख देंगे। ऐसे ही फ्रिज में भी रख सकते हैं, रूम टेम्परेचर पे भी रख सकते हैं। उसके बाद हम इसे फ्राई या शैलो फ्राई, जैसे आपको आपकी मर्जी आप कर सकते हैं। हम लेकिन यहाँ पर आपको डीप फ्राई करके दिखाएंगे। सारे मसाले हमने अच्छी तरह मछली पे लगा दिए हैं। अब इसके ऊपर से हम कॉर्नफ्लोर लगाएंगे। ये हमने कॉर्नफ्लोर सारा तमाम लग डाल दिया। इसको कॉर्नफ्लोर लगा के भी आप मछली को अच्छी तरह मिक्स कर लीजिएगा। ये हमने कॉर्नफ्लोर लगा दिए। मछली पे सारा हमने मसाला लगा दिया है। इसको दस मिनट के लिए रख देंगे ताकि अच्छी तरह मैरिनेट हो जाए, मसाला अच्छी तरह मछली के अंदर रच जाए। दस मिनट हो गए हैं हमारी मछली को मैरिनेट हुए हुए। अब इसे हम डीप फ्राई करेंगे। किसी भी फ्राई पैन में आप तेल डाल सकते हैं। तो ये तेल को पहले आप गरम कर लीजिएगा, डीप फ्राई करेंगे। तेल हमारा गरम हो गया है, इसमें अब हम मछली के पीस डालेंगे। इसको हम हाफ कुक करेंगे, पूरा नहीं पकाएंगे, आधा पकाएंगे क्योंकि चावलों में भी जाके इसने अभी पकना है। मछली को हम पलटेंगे।
इसी तरह हम सारी मछली को पलट लेंगे और हमने बस इतना ही इसको पकाना, दूसरी साइड से भी इतनी भी इतनी ही पके, ज़्यादा नहीं करना क्योंकि अभी चावलों में भी जाके इसने पकना। तकरीबन एक साइड से हमने दो मिनट पकाया है तेज़ चूल्हे पे, इसी तरह दूसरी साइड से भी दो मिनट पकाएंगे तेज़ चूल्हे पे। ये हमने टोटल चार मिनट में इसको मछली को फ्राई किया है क्योंकि हमने पूरी नहीं पकानी। इसको हम तवे पे या किसी भी ऐसी जगह निकाल देंगे ताकि ऑयल, इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। हम लोग तवे के साइड पे रखेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल निकल के सेंटर में आ जाएगा। तो आप इसी तरह तमाम मछली को फ्राई कर लीजिएगा। टोटल हमने चार मिनट देना है, दो मिनट एक साइड पे देना है, दो मिनट दूसरी तरफ पलट के देना है मछली को। मछली का कोरमा बनाने के लिए हमने एक अदद बड़ी प्याज ली है, इसको हमने कटिंग कर ली है। तीन टमाटर हैं दरमियाने साइज़ के जिसे हमने कटिंग कर ली है। सात आलू बुखारे हैं, एक खाने का चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट है, एक खाने का चम्मच नमक, डेढ़ खाने का चम्मच लाल मिर्च पाउडर। नमक और लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी ले सकते हैं। नमक हमने कम लिया है क्योंकि मछली के अंदर भी लगाया है हमने, चावलों को बॉईल करते हुए भी नमक लगाया है, इसलिए हमने नमक कम लिया है। हल्दी एक चाय का चम्मच, कसूरी मेथी एक खाने का चम्मच, गरम मसाला वन फोर्थ टी स्पून, तेल लेंगे आधा कप, रूह केवड़ा एक चाय का चम्मच लेंगे, आधी चाय का चम्मच अजवाइन, वन फोर्थ टी स्पून जर्दे का रंग। हम ये कुकिंग ऑयल डालेंगे आधा कप के करीब और इसमें हम प्याज डाल के ब्राउन करेंगे। ये हम प्याज डाल रहे हैं इसमें, इसको हमने बिल्कुल लाइट से करना है, सॉफ्ट करके प्याज को, ज़्यादा नहीं ब्राउन करना। अब ये हल्के हल्के से हुए हैं प्याज, इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे हम। साथ ही अब इसमें हम टमाटर डाल देंगे और इसको पाँच मिनट के लिए भून लेंगे। पाँच मिनट टमाटर और प्याज को भूनने के बाद हम इसमें मसाले डालेंगे सूखे, जिसमें नमक, लाल मिर्च और हल्दी है, कसूरी मेथी और गरम मसाला ये भी डाल देंगे। इसमें हम सारे मसाले डाल देंगे, लाल मिर्च और नमक, हल्दी, कसूरी मेथी, गरम मसाला और ये आलू बुखारे वगैरह सब चीज़ें डाल देंगे। अजवाइन भी आधी चाय की चम्मच डाल देंगे, ये अजवाइन डालेंगे हम आधी चाय की चम्मच। अब इन सब चीज़ों को मिक्स करेंगे। मसाले को हमने दस मिनट भूना है और जो हमारी मछली फ्राई हुई भी है वो इसमें रख के और दम पे रख देंगे। ये सारी मछली फ्राई हो चुकी थी, इसे अब हम दम पे रखेंगे। मसाले के अंदर हम मछली डाल देंगे, एक एक करके आप पीस रख रख दें। हल्के चूल्हे के ऊपर हम तीन मिनट के लिए दम पे रखेंगे। तीन मिनट बाद हम ढक्कन उठा के देखेंगे और इसको चम्मच चलाएंगे। इसको आप मिक्स कर लें मसाले को, लेकिन हल्के हाथ से ही कीजिएगा।
इसे हम अलग से बाउल में निकालेंगे और इसी में हम चावलों की तह लगाएंगे। ये जिसमें हमने मछली का कोरमा बनाया था उसी में हम चावल, बॉयल चावल डालेंगे। आधे चावलों की एक तह लगाएंगे हम। असल में चावल का ज़रा दो घंटे हो गए बॉयल हुए हुए, तो इसके अंदर आप थोड़ा सा पानी डालिएगा ताकि आपके चावल नरम रहें। ये हम तकरीबन दो खाने के चमचे अभी इसमें बीच में डाल लें और दो ही खाने के चमचे हम ऊपर डालेंगे। दो खाने के चमचे हमने डाले। अब हम हाथ से ये मछली की बोटियाँ उठा के इसमें डालेंगे। ये हम मछली की पहले बोटियाँ ऐसे रख देंगे, पीसेस मछली, क्योंकि जो है मसाले के अंदर ही हमने मछली को कर लिया था हल। अब ये मसाला भी सारा हम इसी में डाल देंगे। ये हमने थोड़ा सा पुदीना लिया है, धनिया और दो हरी मिर्चें। यहाँ हम थोड़ा सा पुदीना डालेंगे इसमें, थोड़ा सा हरा धनिया, और ये जो दो हरी मिर्चें हमने ली थी ये सेंटर में से कटिंग की थी, और इसको डालेंगे इसमें। अब ये बाकी चावलों की भी तह लगा देंगे इसमें। इसके ऊपर से हम ये पुदीना डालेंगे बाकी बचा हुआ, और ये धनिया। वन फोर टी स्पून हम इसके ऊपर जर्दे का रंग डालेंगे। ऐसे इसे पानी में नहीं हल करेंगे, ऐसे ही डालेंगे। एक चाय का चम्मच हम रूह केवड़ा डालेंगे। इसे दस मिनट के लिए दम पे रख देंगे।
चूल्हे को आहिस्ता करके रखेंगे।
हम चावलों को दम पे लगाएंगे। अगर आपके पास नॉन स्टिक का पतीला है तो आप जो है ऐसे ही रख दें, और अगर नॉन स्टिक का नहीं है तो आप उसके नीचे तवा रख के इसको दम पे लगाएंगे दस मिनट के लिए। दस मिनट हो चुके हैं। अब हम ढक्कन उठा के देखते हैं।
अब इसे हम मिक्स करेंगे। मिक्स करते हुए आराम से मिक्स कीजिएगा ताकि मछली ना टूटे। हम इसको बिल्कुल आराम से मिक्स करेंगे। fish biryani को अब डिश आउट करके दिखाते हैं आपको।
ये हमारी fish biryani तैयार है। उम्मीद है आज की रेसिपी भी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें और दोस्तों और फैमिली में शेयर करें, और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। इंशाल्लाह जल्दी किसी नई रेसिपी के साथ हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।